नमस्कार दोस्तों मेरा नाम अबेपरताब और आप देख रहे हैं AP Drawing तो आज हम आपको 3 x 5 पॉइंट की हल्प से यानि 15 पॉइंट की हल्प से सबसे आसान तरीके से भगवान गनेश जी का चित्र बनाना सिखाएंगे जी हाँ दोस्तों आपने बिल्कुल सही सुना आपको ऐसे 15 पॉइंट आसानी से लगाना होगा अब ध्यान से देखिएगा इस पहले वाले पॉइंट से आप यहाँ पर ऐसे मिलाईएगा और इधर से इस दूसरे वाले पॉइंट को से तीसरे वाले पॉइंट को मिलाते हुए नीचे के साइड में ऐसे बढ़ा देजिएगा ध्यान से करिएगा हो सके तो आप मारकर पेपर पैंसिल उठा लिजिए और हमारे साथी बनाना शुरू कर दीजिएगा यहां से इसको हम डबल कर देंगे फिर दोस्तों चोटी सी लान इदर एक लाइन आप इधर बढ़ाईएगा इसको ऊपर की तरफ बढ़ाती हुए ऐसे मिलाएंगे चोटा सा एक सर्किल बना दीजिए अब दिखिएगा यहां से इसको हलका सा अंदर की तरफ इधर बढ़ाएंगे और इस पॉइंट को टच करती हुए इधर ऐसे ले जाएगा और यहां पर लाकर ऐसे मिलाएंगे यही आपको इधर भी ऐसे ले जाना होगा यहां से इस पॉइंट को मिलाएंगे अलका सा अंदर की तरफ करती हुए हम इस पॉइंट पर लाकर मिलादेंगे और गाइस आप कमेंट बॉक्स में जाकर भगवान गनेश जी की जय जरूर लिखिएगा और आपसे एक बहुत ही छोटा सा कुशन भी है अगर आपको पता है भगवान गनेश जी की माता और पिता जी का क्या नाम है तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा अब धिijnज़न से देखेंगे आप यहां से इस वाले पॉइंट से नीचे की तरफ लटाईएगे इधर मिला दीजी मिलाने के बार आपको यहीं से इधर ऐसे इस पॉइंट को टच करना होँगा पिर नीचे की तरफ यहां पर ऐसे मिलाईएगा और यहां से ऊपर की तरफ दिखेगा इस point से इधर यहां फिर उपर अब दोस्तों इसी point से आपको double करना होगा इसको इधर ले जाएंगे यहां पर मिलाएंगे और इसको आगे की तरफ बढ़ाते हुए यहां पर ऐसे बढ़ाईए अंदर की तरफ ले जाईएगा फिर बाहर के साइड में करते हुए इ अब इस point की help से हमें गनेश जी का आई बना देना है यहां इधर बढ़ाएंगे यह बढ़ाईए एक सर्किल बनाईएगा और इसको ऐसे आप डार्क कर देंगे उपर के साइड में eyebrow बनाके इधर आप ऐसे चोटी चोटी लाइन ड्रॉ कर देंगे इस साइड आपको गनेश जी का चित्रबन के तायार हो गया है वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर आप जरूर करिएगा